मौसम विभाग ने महाराष्ट्र में गणेश उत्सव के दौरान बरसात होने का अनुमान लगाया है। इसके साथ ही मौसम विभाग के मुंबई कार्यालय के मुताबिक इस बार महाराष्ट्र से मानसून 15 दिनों पहले ही वापसी की शुरुआत कर देगा, यानी बरसात का मौसम इस साल जल्दी लौट जाएगा। सितंबर महीने के पहले हफ्ते में मानसून वापस लौटने की शुरुआत कर देगा। मौसम विभाग द्वारा दिए गए इस अपडेट के बाद राज्य में खेती के कामों में तेजी आ गई है। इस साल मानसून में जमकर बरसात देखने को मिली थी। इस साल मानसून के दौरान कई इलाकों में ज्यादा बरसात की वजह से बाढ़ के हालात भी पैदा हुए थे। कई क्षेत्रों में इससे गांवों का बाकी इलाकों से संपर्क भी टूटा था। महाराष्ट्र सरकार द्वारा किसानों को हुए नुकसान का पंचनामा करवाया गया है और राहत की घोषणा भी की गई है। अब यह मानसून सितंबर के पहले हफ्ते में लौटने की तैयारी में है। आमतौर पर मानसून की वापसी 15 से 17 सितंबर के आसपास शुरू होती है और 30 सितंबर तक महाराष्ट्र से मानसून लौट जाता है, लेकिन इस बार महाराष्ट्र से मानसून की वापसी सितंबर के पहले हफ्ते से शुरू हो जाएगी। दुनिया भर में तेजी से ग्लोबल वार्मिंग का असर साफ दिखाई दे रहा है। तेजी से बदलते हुए मौसम का असर बरसात के चक्र पर भी दिखाई दे रहा है। बेमौसम बरसात, अनुमान से अधिक बरसात और अनुमान से कम बरसात, ये सारी घटनाएं अब आम होती जा रही हैं। बरसात का स्वरूप पूरी तरह से बदल चुका है। वहीं महाराष्ट्र की अगर बात करें तो इस बार जुलाई और अगस्त में जोरदार बारिश हुई। इस तूफानी बारिश की वजह से नदियों, झीलों और तालाबों में पानी भरपूर हुआ, इसलिए इस बार साल भर पानी की सप्लाई में कोई संकट फिलहाल दिखाई नहीं दे रहा है। ऐसे में अगले साल गर्मियों में पानी का संकट दिखाई नहीं देगा। मानसून भले ही इस बार जल्दी लौट जाए, लेकिन भरपूर पानी महाराष्ट्र को देकर गया है। Bureau report, market times TV.